हेलो दोस्तों, आपका मेरी यूट्यूब चैनल science class में स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर जो कि है सॉर्टिंग मटेरियल्स इनटू ग्रुप। तो मटेरियल्स को हम ग्रुप्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो ऑब्जेक्ट्स अराउंड अस, तो आप अपने आप के सराउंडिंग्स में क्या क्या देखते हो, जैसे कि है चेयर है, कार्ट है, साइकिल है, कुकिंग यूटेंसिल्स है, बुक्स है, क्लोथ्स है। तो ये मैनी मैटर से बने होते हैं, यानी मटेरियल से बने होते हैं। जैसे कि उनका कलर होता है, यूजेस होता है, हम डिफरेंट शेप्स में उन्हें पाए जाते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। एग्जाम्पल्स भी है ऑब्जेक्ट अराउंड अस में। तो इसमें हमें पढ़ा ही है चैप्टर वन में, जो कि हम ऑब्जेक्ट्स देखते हैं, राउंड शेप्ड होता है ऑब्जेक्ट्स, या लिस्ट कर सकते हैं हम उन्हें ग्रुप में, जैसे कि लंच बॉक्स है, बकेट्स है, टॉयस है, वाटर है, कंटेनर्स, पाइप्स या ज़्यादातर ऑब्जेक्ट्स जो कि हमें एक प्लेस में मिल सकता है और उन्हें हम ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट्स होता है वो हमारे आसपास में जो होता है वो हम वन ग्रुप या उससे ज़्यादा मटेरियल से बने होते हैं, तो उसे हम ग्रुप कर सकते हैं। जैसे मटेरियल्स होता है ग्लास के बने होते हैं, मेटल्स के है, प्लास्टिक्स है, वुड कर्टन होता है या पेपर, मड और सॉइल के बने होते हैं। तो एक्टिविटी वन में आपको यही बोला है कि आप कलेक्शन करो अपने स्कूल में क्या क्या आप पा सकते हो, कलेक्ट करो उन ऑब्जेक्ट्स को और देखो, जैसे कि चौक है, पेंसिल है, नोटबुक है, रबर, डस्टर या हार्मर, तो उससे आप लिस्ट कर सकते हो और ग्रुप में कन्वर्ट कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे सेपरेट करने को बोला है टू ग्रुप में। वन ग्रुप में आपको पेपर के बने हुए या वुड के बने हुए को लिखना है। दूसरे में आपका ऑब्जेक्ट्स है जो कि मटेरियल से बने नहीं होते हैं, तो उस ग्रुप में आपको लिखना है। तो यहाँ पे आप टेबल देख सकते हो, objects and the materials they are made of. तो ऑब्जेक्ट्स में आपका प्लेट और थाली है, मटेरियल्स में आपका स्टील, ग्लास, प्लास्टिक्स और एनी अदर है। तो एक्टिविटी टू भी दिया गया है जिसमें आपको different types of objects that are made from the same material को बोला है। जैसे मटेरियल है वुड, पेपर, लेदर, प्लास्टिक्स या cotton. Objects made of this materials में है chair, table, plug, bullock cart and its wheels. तो ये आपके सारे एग्जाम्पल्स हैं, तो आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हो। प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल्स, तो आपको पता होगा कि टम टम्बलर जो होता है वो एक पीस ऑफ क्लॉथ है या नहीं। तो रिकॉल आपको एक्सपेरिमेंट्स को बोला है कि आप रिकॉल करो चैप्टर थ्री में जो कि आपने पढ़ा है। जो टम्बलर होता है वो लिक्विड को जनरली स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता है, और जो टम्बलर है वो ग्लास का, प्लास्टिक्स, मेटल्स या दूसरे मटेरियल्स को वाटर होल्ड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और सिमिलरली जो होता है वो पेपर लाइक मटेरियल्स और या कुकिंग वेसल्स को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये है आपका टम्बलर।
तो उसमें डिपेंड करता है उनके प्रॉपर्टीज़ के ऊपर। तो अपीयरेंस जैसा होता है, अपीयरेंस कैसा होता है, जो अपीयरेंस है जैसे वुड है वो डिफरेंट लगता है आयरन के ऊपर। तो आयरन को जब हम डिफरेंट कॉपर या एल्यूमिनियम को रखते हैं तो उससे भी डिफरेंट पाए जाते हैं। एट द सेम टाइम उसमें सिमिलैरिटीज आते हैं बिटवीन कॉपर, आयरन या एल्यूमिनियम के ऊपर, जो वुड के ऊपर नहीं दिखता। तो एक्टिविटी थ्री में आपको यही बोला है कि कलेक्ट आप small pieces of different materials को कलेक्ट करो और उन्हें सेपरेट करो कि वो शाइनी होते हैं या नहीं। यहाँ पे आपको यही बोला है कि आप लस्चर जो कि शाइनी है उन, उनको आप यहाँ पे ऑब्जर्व करते हो या नहीं। तो मेटल जो होता है उन्हें लस्चर होता है, जो मेटल्स होते हैं उनमें कंटेन कर रहा होता है। जैसे एग्जांपल है आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम और गोल्ड, जो कि मेटल्स है और उनमें लस्चर यानी शाइन होता है। और जो शाइन होता है वो समटाइम्स डल भी हो सकते हैं क्योंकि मॉइस्चर या एयर के कंटेन होने से। तो लस्चर होता है उनके फ्रेशली कट सरफेस में पाए जाते हैं ज़्यादातर। तो हार्डनेस भी होता है उनमें। तो आप जब एक मेटल को प्रेस करोगे अपने हाथों से तो वो हार्ड जैसा आपको दिखेगा, हार्ड लगेगा आपको। तो ये मेटल की जो होता है वो ट्राई करके आप स्क्रैच कर सकते हो उस जो मेटल्स होता है वो उसे हम कंप्रेस कर सकते हैं इजीली, तो उसे हम कहते हैं सॉफ्ट। और जो मेटल से होता है वो डिफ़िकल्ट हो जाते हैं कंप्रेस करने के लिए, प्रेस करने के लिए, तो उसे हम कहते हैं हार्ड। एग्जाम्पल है आपका कॉटन स्पॉन्ज जो कि सॉफ्ट है और आयरन जो कि हार्ड होता है। और ये अपीयरेंस जो होता है उनमें डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ होते हैं, जैसे लस्चर, हार्डनेस या रफ और स्मूथ होते हैं। तो सॉल्युबल और इनसॉल्युबल, तो ये सॉल्युबल होते हैं या इनसॉल्युबल। तो यहाँ पे आपका एक्टिविटी दिया गया है, जैसे आप यहाँ पे ऑब्जर्व करो कि जो पानी का आपने सब्सटेंस ऐड किया था वो डिज़ोल्व होता है या नहीं। तो टेबल 4.3 में है mixing different solid materials in water. तो सब्सटेंस में है salt, sugar, sand, chalk powder या सॉडस्ट, और डिसअपियर्स इन वाटर या नॉट डिसअपियर्स इन वाटर और डज नॉट डिसअपियर, तो ये डिसअपियर होता है या नहीं। तो जो सब्सटेंस जो होते हैं वो सॉल्युबल हो जाते हैं वाटर में, तो उसे हम कहते हैं सॉल्युबल, और जो डिसअपियर हो जाते हैं तो उसे भी हम कहते हैं सॉल्युबल, लेकिन जो डिज़ोल्व नहीं होते हैं तो उसे हम कहते हैं इनसॉल्युबल। और वाटर जो होता है एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है in functioning of our body, क्योंकि लार्ज नंबर ऑफ सब्सटेंस को डिज़ोल्व करने में हेल्प करता है। जैसे कि लिक्विड है वाटर जो कि डिज़ोल्व करने में हेल्प करता है। तो एक्टिविटी फाइव में भी आपको यहाँ पे टेबल दिया गया है solubility of some common liquids in water, जिसमें लिक्विड है vinegar, lemon juice, mustard oil, coconut oil और केरोसिन। तो ये मिक्स होते हैं या नहीं, ये आपको लिखना है। जैसे विनेगर है मिक्सेस वेल, तो ये मिक्स हो जाते हैं। और आपको यहाँ पे लेमन जूस जो कि मिक्स होते हैं या नहीं उनको लिखना है। लेमन जूस भी मिक्स ही हो जाते हैं, कोकोनट ऑयल तो मिक्स नहीं होते हैं लगता है, केरोसिन भी मिक्स नहीं होते हैं।
तो यहाँ पे आपका सम गैसेस जो होता है वो सॉल्युबल होता है और वाटर में, लेकिन जो दूसरे हैं वो सॉल्युबल नहीं होते हैं। तो वाटर में जो स्मॉल क्वान्टिटीज़ को सम गैसेस डिजोल्व करते हैं, जैसे कि एग्जांपल है ऑक्सीजन गैस जो कि डिजोल्व होता है वाटर में और सर्वाइवल होता है एनिमल्स के लिए और प्लांट्स के लिए जो कि वाटर में सर्वाइव करते हैं। और ऑब्जेक्ट्स में फ्लोट और सिंक इन वाटर, तो ऑब्जेक्ट्स जो होता है वो ज़्यादातर फ्लोट होते हैं या सिंक, यानी जैसे आपने पोंड में लीव्स को फॉल फॉल करते हुए देखा होगा तो ये फ्लोट होते हैं यानी ऊपर आते हैं जो, लेकिन आप जब स्टोन को, एक स्टोन को थ्रो करते हो तो आप क्या देखते हो कि वो अंदर ही अंदर डिज़ोल्व हो जाते हैं और हमें दिखाई नहीं देता है। तो ये नीचे ही यहाँ पे आप देख सकते हो सम ऑब्जेक्ट्स जो कि फ्लोट कर रहा है इन वाटर और दूसरे है वो यहाँ पे नीचे है, सिंक हो जाते हैं। तो सिंक होना मतलब डिसअपेयर होना, यानी उन्हें हम देख नहीं सकते, जैसे कि पोंड वाटर में। तो ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी क्या होता है? तो सम प्लेसेस में आपने देखा ही होगा मिरर्स में, जो कि हम मिरर को हम यूज़ करते हैं देखने के लिए, तो वो ट्रांसपेरेंट होता है, जैसे कि हम देख सकते हैं। जो सब्सटेंस को हम देख सकते हैं या मटेरियल्स होते हैं उन्हें हम देख पाते हैं तो उसे हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट, जैसे ग्लास, वाटर, एयर और सम प्लास्टिक्स जो कि ट्रांसपेरेंट होते हैं। जैसे कि यहाँ पे है मिठाई का डब्बा जिसे हम देख सकते हैं तो ये ट्रांसपेरेंट है। तो आपको यहाँ पे बोला है कि आप एक ग्रुप में मटेरियल्स और ऑब्जेक्ट्स को ट्रांसफ्यूज़न में या ट्रांसपेरेंट में या ओपेक में कन्वर्ट करो। और ओपेक जो होता है जो हम नहीं देख सकते, जैसे वुडन बॉक्स है, कार्डबोर्ड है, कार्टून है, तो मेटल कंटेनर है, तो उसे हम नहीं देख पाते हैं। तो ये एग्जांपल है ओपेक मटेरियल्स जो कि हम देख नहीं सकते इजीली। तो एक्टिविटी सिक्स है, यहाँ भी आपको एक्टिविटी दिया गया है और जो मटेरियल्स होते हैं जो ऑब्जेक्ट्स में हम देख पाते हैं लेकिन क्लियर नहीं होते तो उसे हम कहते हैं ट्रांसल्यूसेंट। तो ये वर्ड आता है ट्रांसल्यूसेंट। जैसे कि टॉर्च में जो हम टॉर्च देख सकते हैं, यहाँ पे लाइट पास हो रहा है लेकिन ये क्लियर नहीं है, तो ये ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट नहीं है, तो इसे हम कहते हैं ट्रांसल्यूसेंट। तो ये थोड़ा थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है, थोड़ा ही दिख रहा है, तो इसे हम कहते हैं ट्रांसल्यूसेंट। अगर नहीं दिख रहा है कम्प्लीटली तो उसे हम कहते हैं ओपेक। तो ये हमें डिफरेंट ग्रुप्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। डेली लाइफ में हम क्या क्या मटेरियल्स यूज़ करते हैं, जैसे कि हम यूज़ करते हैं वाटर बॉटल को, वो ओपेक है या ट्रांसपेरेंट या ट्रांसल्यूसेंट। जैसे हम टॉर्च यूज़ करते हैं, ऐसे सोप्स हैं हम यूज़ करते हैं, ग्रेन्स है, पल्सेस है, बिस्किट है, तो हम ये और द प्लेस जो कि स्टोर्ड होते हैं उन्हें हम ख़रीदते हैं। तो ये हम ट्रांसपेरेंट होते हैं या नहीं, ये ट्रांसपेरेंट ही होते हैं क्योंकि हम इन्हें देख पाते हैं। ग्रोसरीज लेने के लिए हम जब जाते हैं तो हम इन्हें देख देख कर ही ख़रीदते हैं, तो ये ट्रांसपेरेंट होते हैं।
तो डिवाइडिंग मटेरियल्स इन ग्रुप्स, तो डिवाइड करने से मटेरियल्स को ग्रुप में कन्वर्ट करने के लिए हमें इनके प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने के लिए या ऑब्जर्व करने के लिए इनके पैटर्न्स हमें इजी हो जाते हैं। और ये हम हमारे हायर क्लास में ज़्यादातर और भी पढ़ेंगे डिटेल में। और ये आपका कीवर्ड्स है थोड़ा, ये आपका चैप्टर यहीं पे फिनिश हो जाता है। यहाँ पे आपको समरी है, यहाँ पे एक्सरसाइज दिए गए हैं, ये मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पे डिस्कस करूँगी। तब तक के लिए देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको और भी अपडेट्स इससे रिलेटेड आपको मिलते रहे और देखते रहे मेरे चैनल को।